महारानी शासकीय जिला चिकित्सालय जगदलपुर जिला बस्तर में नवनिर्मित मातृ शिशु विंग डायलिसिस एवं बर्न वार्ड में पैरामेडिकल स्टाफ एवं सपोर्ट स्टाफ के इक्यावन पदों पर संविदा भर्ती की जा रही है, जहां पर पांचवी, आठवीं, बारहवीं से लेकर नर्सिंग तक के शैक्षणिक अर्हता वाले अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। और इन पदों के लिए सैलरी शुरू हो रही है नौ हजार तीन सौ अस्सी रुपए से लेकर के बीस हजार प्रति महीने। इस भर्ती प्रक्रिया से जुड़ी हुई सारी जानकारी को आज हम इस वीडियो में आपके सामने लेकर आए हैं। Job Ping में ना सिर्फ आपको लेटेस्ट जॉब इन्फॉर्मेशंस मिलती है, इनफैक्ट इन रिक्रूटमेंट एग्जाम्स को क्लियर करने के लिए आपको जिन भी रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट है वो सब कुछ आपको यहीं इस चैनल पे मिलेगा। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कंसीडर सब्सक्राइबिंग। इस भर्ती प्रक्रिया को आगे डिटेल में देखने के लिए हम आए हैं जिला बस्तर के ऑफिशियल वेबसाइट पे। इस वेबसाइट पे आप ये नोटिस वाले टैब पे आएंगे, यहाँ पे रिक्रूटमेंट सेक्शन को आप क्लिक करोगे तो आपके सामने ये पेज ओपन होता है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये एडवर्टीजमेंट है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं और ये किसके ऑफिस से ये रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन निकला है, ये है office of सिविल सर्जन cum hospital superintendent district hospital Jagdalpur. इन्हीं को हमको एप्लीकेशन भेजना होगा। अब इसमें क्या डेट्स दिख, दिख रही है हमको, स्टार्ट डेट हो रही है इसकी 22 जून 2020 से एप्लीकेशन शुरू हो चुका है और लास्ट डेट है इसकी 3 जुलाई 2020 को। ये हमारे पास लिंक है इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन का। चलिए यहाँ पे डिटेल्स देखते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो नोटिफिकेशन है, एडवर्टीजमेंट है, ये कार्यालय सिविल सर्जन सह मुख्य अस्पताल अधीक्षक के ऑफिस से पब्लिश किया गया है, जो है महारानी अस्पताल जगदलपुर जिला बस्तर छत्तीसगढ़ से। ये विज्ञापन में बोला जा रहा है कि महारानी शासकीय जिला चिकित्सालय जगदलपुर जिला बस्तर में नवनिर्मित मातृ शिशु विंग में डायलिसिस एवं बर्न वार्ड में पैरामेडिकल स्टाफ एवं सपोर्ट स्टाफ की अस्थायी संविदा नियुक्ति की जा रही है। इसके लिए जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं वो पंजीकृत डाक व स्पीड पोस्ट के माध्यम से जो सिविल सर्जन सह मुख्य अस्पताल अधीक्षक का ऑफिस है वहां पर ये अपने आवेदन को भेज सकते हैं। ये एक चीज इन्होंने बहुत अच्छी की है जो पता नहीं बाकी लोगों को क्यों समझ नहीं आ रहा कि ये इन्होंने अलाउ किया है कि आप अपने एप्लीकेशन ईमेल आईडी के थ्रू भी भेज सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। यहाँ पे आप तुरंत अपना ईमेल आईडी के थ्रू अपना आवेदन भेज सकते हैं। तो यहाँ पे दोनों ऑप्शन है हमारे पास, चाहे तो हम पंजीकृत डाक या स्पीड पोस्ट से भेज लें या फिर ईमेल आईडी कर दें। आप ईमेल आईडी से ही अप्लाई करिएगा। डेट्स की बात करें तो लास्ट डेट है, ये शुरू हो रही है एप्लीकेशन की डेट 23 जून 2020 से लेकर के 3 जुलाई 2020 तक, मतलब 3 जुलाई 2020 आपका लास्ट डेट है। टाइमिंग रहेगा शाम को 5 बजे तक की, जो कि ऑफिस आवर है।
आपको आवेदन का निर्धारित प्रारूप ये दिया हुआ है, उसी के थ्रू आवेदन करना है। कहाँ से डाउनलोड करना है हम अभी आपको आगे इस वीडियो में बता देंगे। निर्धारित समय के बाद अगर कोई आवेदन इनको मिलता है या फिर कोई खुद जाकर के इनके ऑफिस में एप्लीकेशन सबमिट करने की कोशिश करेंगे तो ये इसको एक्सेप्ट किसी भी हाल में नहीं करने वाले हैं। ठीक है, तो आपको ईमेल करना है या फिर बाई पोस्ट सेंड करना है अपना एप्लीकेशन, ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। चलिए नंबर ऑफ पोस्ट देख लेते हैं। रिक्त पदों का नाम क्या है, तो पहला पद है हमारे सामने dailysis Technician का। इसमें रिक्त पदों की संख्या सिर्फ एक है जो कि अनरिजर्व्ड है। अब यहाँ पे शैक्षणिक योग्यता इस पद के लिए है बारहवीं पास और साथ में डिप्लोमा होना चाहिए डायलिसिस में। उसके अलावा रजिस्ट्रेशन होना चाहिए कहाँ पर, सीजी रजिस्ट्रेशन काउंसिल में। सैलरी जो रहेगी एक मुश्त बीस हजार रहेगा, इसके अलावा आपको और किसी तरीके का भत्ता नहीं दिया जाएगा। चयन आधार क्या रहेगा, यहाँ पे आपको एक्सपीरियंस को इम्पोर्टेंस दिया जा रहा है, तो अनुभव के लिए हर एक साल के लिए टू मार्क्स दिए जाएंगे, जिसमें मैक्सिमम ऑफ टेन मार्क्स आप अचीव कर सकते हो। मतलब एक साल अगर आपका एक्सपीरियंस है तो आपको दो मार्क मिलेंगे और आप मैक्सिमम पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो आपका दस मार्क, चाहे छः भी रहेगा तब भी उसको दस मार्क ही कंसीडर किया जाएगा। अब यहाँ पे सिलेक्शन का जो बेस है वो क्या है, क्वालिफिकेशन के लिए इन्होंने नाइन्टी मार्क्स डिसाइड किया हुआ है और एक्सपीरियंस के लिए टेन मार्क्स डिसाइड किया हुआ है। ये पोस्ट है dailysis Technician के लिए। ठीक है, सेकंड जो पोस्ट है वो है स्टाफ नर्स की। यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट है अट्ठाईस, जहाँ पे अनरिजर्व है छः, एसटी के लिए है सत्रह, एससी के लिए है एक और ओबीसी के लिए है चार। इसमें जो शैक्षणिक योग्यताएं चाहिए वो है बीएससी नर्सिंग स्लैश जीएनएम कोर्स और साथ में आपका लाइव रजिस्ट्रेशन, मतलब जीवित होना चाहिए रजिस्ट्रेशन, अभी कंटिन्यू होना चाहिए, डेड नहीं होना चाहिए या फिर एक्सपायर नहीं हुआ होना चाहिए। कहाँ पर, सीजी नर्सिंग रजिस्ट्रेशन काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए और करंटली एक्टिव होना चाहिए। सैलरी आपको एक मुश्त फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का मिलेगा, कोई अलग से भत्ता नहीं दिया जाएगा। यहाँ पर भी आपका जो सिलेक्शन बेस बनने वाला है, एक्सपीरियंस के लिए टेन मार्क्स अलॉटेड है और क्वालिफिकेशन के लिए नाइन्टी मार्क्स अलॉटेड है। अगला जो पोस्ट है हमारे सामने वो है ward aaya का। ये सिर्फ फीमेल के लिए रिजर्व है। टोटल पोस्ट जो है वो सात पोस्ट रहेंगे यहाँ पर, जहाँ पर अनरिजर्व के लिए दो है और एस के लिए चार है और एससी के लिए नहीं है पोस्ट यहाँ पे, ओबीसी के लिए एक पोस्ट है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पे सिर्फ पांचवी पास मांगा गया है और सैलरी रहेगी नौ हजार तीन सौ अस्सी रुपए की। यहाँ पर क्वालिफिकेशन का सेवेंटी फाइव मार्क्स दिया हुआ है, आपका पांचवी पास रहेगा तो आपका पचहत्तर मार्क्स उसके हिसाब से मिलेगा। फिर एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन के लिए पंद्रह मार्क इन्होंने अलग से डिसाइड किया हुआ है। एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन के बारे में मैं अभी आगे आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, चिंता मत करिए। एक्सपीरियंस के लिए फिर से यहाँ पर भी टेन मार्क्स अलॉटेड है। चौथी पोस्ट की बात करें तो वो है ward boy, ये सिर्फ मेल लोगों के लिए रिजर्व है, तो यहाँ पे छः पोस्ट रहेंगी, जहाँ पे अनारक्षित के लिए एक, एसटी के लिए चार, एससी के लिए नहीं है और ओबीसी के लिए एक पोस्ट रहेगी। यहाँ पे भी क्वालिफिकेशन जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पांचवी पास है, नौ हज़ार तीन सौ अस्सी का। क्वालिफिकेशन जो रहेगा वो पचहत्तर नंबर का रहेगा, एक्सपीरियंस दस नंबर का रहेगा, एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन पंद्रह नंबर का है। इसका एक्सप्लेनेशन अभी आगे आपको समझाता हूं मैं। पांचवी पोस्ट है स्वीपर का। स्वीपर के लिए नौ पोस्ट की रिक्वायरमेंट है यहाँ पर, जिसमें से दो जनरल है, एसटी के लिए छः पोस्ट है और एससी के लिए नहीं है, ओबीसी के लिए एक पोस्ट। फिर से पांचवी पास यहाँ पे पूछा गया है और सैलरी नौ हजार तीन सौ अस्सी रुपए की। यहाँ पर क्वालिफिकेशन आपका नब्बे नंबर का रहेगा और एक्सपीरियंस आपका दस नंबर का रहेगा। इस पोस्ट के लिए आपको एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन नहीं दिया जाएगा, एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन मार्क्स नहीं दिए जाएंगे। तो एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन मार्क्स सिर्फ वार्ड आया और वार्ड बॉय के लिए है। इसको हम अभी आगे समझ लेंगे कि ये किस तरीके से हमको एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन इसका मिलेगा। मैं यहाँ पे सिर्फ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ही आपको मेंशन करूंगा, बाकी डिटेल्स आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप वहां से इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। डाउट होने पे हम पे हमसे कमेंट सेक्शन पे पूछ सकते हैं। यहाँ पर आप अगर एक से अधिक पद के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं तो आपको सभी पदों के लिए अलग-अलग आवेदन करना होगा। अब हम बात कर लेते हैं कि जो अतिरिक्त मार्क्स मिल रहे हैं हमको क्वालिफिकेशन पे शैक्षणिक योग्यता के हिसाब से, जो पंद्रह नंबर एक्स्ट्रा मैक्सिमम हम अर्न कर सकते हैं, जो है दो पोस्ट के लिए, वो है ward boy और वार्ड आया के लिए। तो वो किस तरीके से अर्न किया जाएगा और कैसे डिवाइड किया गया है, ये इस तरीके से यहाँ पे एक्सप्लेन किया है। देखिए, अगर आप पांचवी पास बेसिक क्वालिफिकेशन चाहिए ward boy और वार्ड आया के लिए, तो अगर आप पांचवी के साथ साथ आठवीं भी पास कर लिए तो आपको पांच नंबर एक्स्ट्रा मिलेंगे। एक्स्ट्रा नंबर आप मैक्सिमम पंद्रह पा सकते हैं, ठीक है। अगर आप आठवीं पास हैं तो आपको पांच नंबर एक्स्ट्रा मिलेगा, अगर आप दसवीं तो आपको दस नंबर एक्स्ट्रा मिलेगा, और अगर आप बारहवीं पास हैं तो आपको पंद्रह नंबर एक्स्ट्रा मिलेगा। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगर आप बारहवीं पास हैं और आप अप्लाई कर रहे हैं ward boy या वार्ड आया के लिए, तो आपको पंद्रह नंबर एक्स्ट्रा मिल जाएगा इसमें, आपका जो क्वालिफिकेशन वाला एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन के लिए जो मार्क्स है उसमें। तो ये बाइफर्केशन आपको समझ आ गया होगा। अगर कुछ डाउट होगा तो आप हमसे पूछ लीजिएगा। अब अधिकतम आयु सीमा की बात कर लें तो ward boy और वार्ड आया के लिए और साथ में स्वीपर कर्मचारी के लिए, तो ये तीन पोस्ट जो है नीचे की जो तीन पोस्ट है उसके लिए एक जनवरी 2020 को आयु की गणना की जाएगी। एक जनवरी पे जितनी आयु है उसी के हिसाब से ये आयु को आपको आप मानेंगे। तो न्यूनतम आयु होनी चाहिए एक जनवरी 2020 को अठारह साल और अधिकतम आयु होनी चाहिए पैंतीस साल की। बाकी जो दो पद हैं उसके लिए न्यूनतम आयु अठारह साल है और अधिकतम आयु पैंसठ साल तक की हो सकती है। यहाँ पर भी आयु की गणना एक जनवरी 2020 से ही की जाएगी। सबसे जरूरी बात है, आवेदक को छत्तीसगढ़ का मूल निवासी होना अनिवार्य है।
और साथ में आपका जिला रोजगार कार्यालय का जीवित पंजीयन भी होना जरूरी है। एप्लीकेशन सबमिट के बाद आपका एप्लीकेशन सेलेक्ट हुआ है कि रिजेक्ट हुआ है या मेरिट सूची चयन प्रक्रिया के पश्चात जो भी परिणाम आएंगे वो आपको दैनिक समाचार में या फिर स्थानीय कार्यालय के सूचना पटल में या फिर ये वेबसाइट है जो जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसमें आप देख सकते हैं। तो आप आवेदन करेंगे तो उसका फॉर्मेट भी तो आपको देखना पड़ेगा। तो चलिए हम अब चेक कर लेते हैं कि इसमें किस तरीके का फॉर्मेट दिया गया है और आवेदन में हमको क्या-क्या जानकारी भरनी है। तो ये देखिए आवेदन पत्र का प्रारूप है, ये भी इसी पीडीएफ के साथ अटैच है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप यहाँ से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, फिर इसका प्रिंट निकाल के इसको भरिएगा। पंजीयन का क्रमांक, आवेदक का पद का नाम, आवेदक का नाम, ये बहुत बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो आपको भरना है। और इसके बाद आप इसको अगर ईमेल से, मैं तो बोलूँगा आप ईमेल से ही भेजिए क्योंकि ईमेल से ईजिली और तुरंत पहुंच जाएगा, बाई पोस्ट में लेट हो सकता है। तो इसीलिए आप इसको ईमेल के थ्रू भेज दीजिए, जो ईमेल आईडी ऊपर मेंशन की गई है इसको आप भरिए, स्कैन करिए और वापस से आप इसको अप्लाई करने के लिए दिए गए पते पर या फिर ईमेल आईडी के थ्रू आप सेंड कर सकते हैं। इस रिक्रूटमेंट से जुड़ी हुई अगर आपके कोई सवाल है तो आप हमसे हमारे कमेंट सेक्शन या फिर हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स के थ्रू पूछ सकते हैं। Thank you for watching, hope to see you in next video. Till then take care guys.